हेलो दोस्तों, आप सभी का KR EDUCATION पे स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे। यहाँ पे जो है Railway ने Group-D की पोस्ट यहाँ पे ख़त्म कर दी है। अब जो है Group-D वाले भी यहाँ पे Group-C के अंदर आएंगे। तो देख लेते हैं सारा कुछ जो है एक लेटर viral हो रहा है और इस लेटर में जो है क्या कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पे सभी पोस्टों को, आपके एक गजिटेड पोस्टों को, बी ग्रुप की पोस्टों को और सी ग्रुप की पोस्टों को क्लासीफाइड किया है कि ए में कौन कौन से आएंगे, बी में कौन से आएंगे और सी में कौन से आएंगे। और यहाँ पे जो है डी Group-D पोस्ट को यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया है। सभी लेवल 1 से 7 की पोस्टें जो है यहाँ पे आपके Group-C में आएगी। तो अपन सारा कुछ देखते हैं डिटेल से इसमें क्या कुछ है इस लेटर में। और साथ ही दोस्तों अपन बात भी करेंगे कि Railway के अंदर जो है आपको वेतन वृद्धि का लाभ हमेशा मिलता रहेगा, लेकिन आपको जो है Promotion यहाँ पे नहीं मिलेगा। MACP के अंदर आपको जो है वेतन वृद्धि जो है हर 10 साल में ज़रूर होती रहेगी, लेकिन आपको जो है Promotion यहाँ पे नहीं मिलेगा। आप अगर Group-C में भर्ती होते हो तो आप जो है Group-C से ही रिटायर हो जाओगे। देख लो यहाँ पे जो है आपके ये सभी पोस्टों वाले अगर ग्रुप आपके लेवल 8 में काम करेंगे, लेवल 9 में करेंगे, लेवल 10 में करेंगे, लेवल 11 में करेंगे, इन सभी ग्रुप में यानी कि अगर वैसे एज पर रूल देखा जाए तो लेवल 8 और 9 वालों को अपन ग्रुप बी की गजिटेड पोस्ट मानेंगे और ग्रुप 10 से लेवल 10 से ऊपर की जो पोस्टें हैं 17 तक उसको अपन ग्रुप ए की पोस्ट मानेंगे। लेकिन आपको जो है इन सभी को यहाँ पे लेवल 8, 9, 10, 11 इन सब में नौकरी करने के बाद में इनको जो है Group-C में माना जाएगा। ये जो पे मैट्रिक्स आपको बार-बार दिख रहा है दोस्तों, इसका मतलब है कि आपको जो है यहाँ पे वेतन वृद्धि का लाभ दिया जाएगा, आपको जो है यहाँ पे Promotion नहीं दिया जाएगा। जैसे अब मैं बात करूँ स्टेशन मास्टर की, स्टेशन मास्टर बयालीस सौ में भर्ती होता है, इसको एज पर रूल 4600 मिलता है। तो 4600 के बाद में इसको आगे जो Promotion होता है वो ग्रुप बी की पोस्ट या ग्रुप ई की ए की पोस्ट तक पहुंच जाते हैं लोग, लेकिन यहाँ पे इनको जो है हमेशा सी ग्रुप में रखा जाता है। तो यहाँ पे ये आपके लेवल 6 में होता है, ये लेवल 7 में हो जाएगा। इसके बाद में इनको लेवल 8 भी मिलता है, 4800 ग्रेड भी मिलता है और 5400 भी मिलता है, यानी 8 और 9। अब देखो वैसे अगर एज पर रूल अपन माने तो 8 और 9 वाले को जो है ग्रुप बी गजिटेड पोस्ट होनी चाहिए, लेकिन यहाँ स्टेशन मास्टर एसएस बनने के बाद भी 5400 ग्रेड तक पहुंचने के बाद भी Group-C के अंदर ही रहता है दोस्तों। जबकि आप स्टेट के अंदर देखोगे अगर एक टीचर थर्ड ग्रेड में अगर भर्ती होता है तो वो सेकंड ग्रेड में हो जाएगा कुछ साल बाद में, उसके बाद में जो है वो फर्स्ट ग्रेड टीचर बन जाएगा। यहाँ पे थर्ड ग्रेड वाला टीचर जो है एक गजिटेड पोस्ट से होकर निकल रहा है, एक राजपत्रित अधिकारी बन के निकल रहा है, जबकि Railway में ऐसा नहीं होता। ये तो ये बहुत ही भेदभावपूर्ण नीति है।